हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे इस नई वीडियो में। आज हम लोग जानने वाले हैं class twelfth physics chapter one का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसको कहते हैं विद्युत फ्लक्स, यानी कि Electric Flux. सबसे पहले हम समझ लेते हैं Electric Flux होते कितने हैं, उसके क्या-क्या प्रकार हैं एवं उसके क्या फार्मूला होते हैं। आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, जहां कहीं भी जो कोई प्रॉब्लम होगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी लोग वीडियो तो देखते हैं, पढ़ाई तो करते हैं, मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जाएगा, बस सब्सक्राइब कर दीजिए। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं वीडियो में विद्युत फ्लक्स के बारे में। जानते हैं विद्युत फ्लक्स होता क्या है। विद्युत फ्लक्स जैसे मान के चलते हैं कि यह हमारा एक आवेशित पिंड प्लस है जिस पर बल रेखाएं बहुत सारी है। कुछ बल रेखाएं इस पर लंबवत है, तो इनसे जो भी बल रेखाएं होंगी वो बाहर निकलेंगी, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि प्लस आवेश होने से उस पर बल रेखाएं बाहर निकलती है। तो इस पर जितनी भी बल रेखाएं बाहर की ओर निकलेगी वे सभी रेखाएं अनंत हैं। बहुत रेखाएं इस पर जाएगी, बहुत सारी रेखाएं हैं, लेकिन कुछ अपने इस सतह पर लंबवत है और कुछ नहीं भी है। तो जो लंबवत है उसे ही हम लोग कहते हैं वैद्युत फ्लक्स। यानी कुछ अपने सतह पर लंबवत होने के कारण ये इसका सतह है, यदि यहाँ पर ये 90 डिग्री की कोण बनाती है तो यह हमारा कहलाता है वैद्युत फ्लक्स। यानी कि वैद्युत फ्लक्स को हम परिभाषित कर सकते हैं कि इस आवेशित पिंड पर जितनी भी रेखाएं हैं उन सभी रेखाओं में लंबवत बल रेखाओं की संख्या, लंबवत बल रेखाओं की संख्या को हम लोग वैद्युत फ्लक्स कह सकते हैं, जिसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं फाई ई से। इस चीज़ को समझ लीजिए, ये इसको प्रसर-, प्रदर्शित करने के लिए है। ये एक गोल कर दिए और इसके बीच में एक टंटी कर दिए और यहाँ पर ई लिख दिए, इसे हम लोग बोलते हैं फाई ई। इससे ही हम प्रदर्शित करते हैं विद्युत फ्लक्स को। एक और एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता देते हैं कि जस्ट फॉर एग्जाम्पल मान के चलते हैं कि हमारे पास यह एक छोटा सा सतह है। फिगर थोड़ा सा अच्छा नहीं बना, मैनेज कर लीजिए या इसको काटिए, यहाँ पे देख लीजिए।
ये एक हमारा छोटा सा सतह है, जिन सतह से बहुत सारे वैद्युत बल रेखाएँ गुजर रही है। कुछ वैद्युत बल रेखाएँ इसके पार होकर के गुजर रही है और कुछ वैद्युत बल रेखाएँ इसके नीचे से ऐसे ही चली जा रही है। तो कितनी बल रेखाएँ इस पे से गुजर रही है? एक, दो, तीन और चार, यानी कि फाई ई का मान यहाँ पर यदि नॉर्मली देखा जाए तो हमारा चार हो जाता है, क्योंकि इसमें से इस सतह में से, ये एक छोटे से सतह में से चार वैद्युत बल रेखाएँ रेखाएँ गुजर रही है। अब हम लोग जानते हैं विद्युत फ्लक्स की परिभाषा के बारे में। तो ये देखिए आप लोग के सामने विद्युत फ्लक्स की परिभाषा। तो चलिए अब हम लोग आगे जानते हैं वैद्युत फ्लक्स के प्रकार। अब हमारा अगला पढ़ना है वैद्युत फ्लक्स के प्रकार। वैद्युत फ्लक्स के दो प्रकार होते हैं, धनात्मक फ्लक्स और ऋणात्मक फ्लक्स। नाम से ही क्लियर है, जो पॉजिटिव यानी धनात्मक आवेशित पिंड से जितनी भी बल रेखाएँ बाहर की ओर निकल रही है वह सभी धनात्मक फ्लक्स कहलाएँगी, और ऋणात्मक पिंड से जितनी बल रेखाएँ अंदर की ओर प्रवेश कर रही है वो सभी ऋणात्मक फ्लक्स कहलाएँगे। लेकिन इनके अंदर भी कंडीशन सेम बनता है कि यदि उन पर जो भी कोई बल रेखाएँ हैं वो कितने डिग्री का कोण बनना चाहिए, नब्बे डिग्री का कोण बनना चाहिए, यानी उस सतह पर लंबवत होना चाहिए। तो जितनी भी बाहर निकलने वाली रेखाएँ लंबवत होंगी वो धनात्मक फ्लक्स कहलाएगी, और जितनी भी अंदर प्रवेश करने वाली लंबवत बल रेखाएँ होंगी वो ऋणात्मक फ्लक्स कहलाएँगे। ये दो प्रकार के वैद्युत फ्लक्स के प्रकार हैं। अब देखिए आगे हम लोग को जानना है वैद्युत फ्लक्स की गणना। थोड़ा सा फोटो अच्छा बने इसके लिए मैं पहले से ही कुछ पार्ट्स बना के रखा हूँ। वैद्युत फ्लक्स की गणना का मतलब होता है कि वैद्युत फ्लक्स को हम गिनते कैसे हैं या फिर उसकी फॉर्मूला क्या होती है। सबसे पहले मान के चलिए ये एक हमने छोटा सा सतह लिया। छोटा सा सतह का मतलब क्या होता है कि जिस प्रकार मान करके चलते हैं कि जिस पेज पर हम यह बना रहे हैं ये पेज को एक बहुत बड़ा सा सतह है जिस पर हमने एक यह छोटा सा सतह मार्क किया है। जब भी कोई छोटा सा सतह होता है या किसी भी सतह का कोई छोटा रूप होता है तो उसमें उसके आगे हम लोग डी लगा देते हैं। जैसे मान के चलते हैं ये एक सरफेस है एस और ये एक छोटा सरफेस है यानी कि यह है डी एस। तो ये डी एस है जिस पर कि एक हमने लंब खींचा है नॉर्मल और एक ये लकीर खींचा है जो कि विद्युत बल रेखा की दिशा को बताता है ई, और इन दोनों के बीच का कोण बन रहा है जो कि है थीटा। अब जानते हैं कि इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो इसका फॉर्मूला होता है फाई ई बराबर E dot D S cos theta, ये होता है इसका फॉर्मूला। फाई ई बराबर डी एस कॉस थीटा, जो कि फ्लक्सों की संख्या निकालने का हमारा फॉर्मूला है। जहाँ पर हमारा जो ये ई है वह हो जाता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत बल रेखा की दिशा या फिर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ई बराबर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यहाँ पर हमारा डी एस हो जाता है पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और जो हमारा थीटा है वो हो जाता है इस लंब और इस तीव्रता के बीच का कोण, लंब और तीव्रता के बीच का कोण, ये हो जाता है। अब देखिए, कभी-कभी हमारी तो ज़्यादा कोशिश रहती है कि बच्चे लोगों के जितनी भी प्रॉब्लम हो सॉल्व कर दें, लेकिन होता है कि वीडियोज़ में आप अपने प्रॉब्लम पूछ नहीं सकते, और यदि पूछते भी हैं, कमेंट भी करते हैं, तो उसका रिप्लाई बहुत देर से आएगा या आपके वो प्रॉब्लम बहुत देर से सॉल्व होंगे। लेकिन मैं जानता हूँ कि बच्चों की क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो जहाँ तक मैं उस प्रॉब्लम को समझ सकता हूँ वहाँ तक मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। कभी-कभी बच्चों के क्वेश्चन आ जाते हैं कि आखिरकार हम जो फाई ई का फॉर्मूला लिख रहे हैं उसमें कॉस थीटा ही क्यों लिए। बहुत सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, साइन है, सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं, तो आखिरकार हमने कॉस का ही यूज क्यों किया। तो ये चीज़ आप लोग को बता देते हैं कि कॉस का ही यूज क्यों किया। जैसे कि जब हम मान करके चलिए ये चीज़ है तो इसका हम सदिश वियोजन करेंगे, आप लोग एलेवेंथ में पढ़े होंगे सदिश वियोजन। तो जब हम लोग इसका सदिश वियोजन करेंगे तो ये जो हमारा ई है, विद्युत बल रेखा की दिशा है, वहाँ पर दो कंपोनेंट्स हो जाएंगे, एक हो जाएगा हमारा ई कॉस थीटा और एक हो जाएगा हमारा ई साइन थीटा। तो ये हो जाएगा हमारा ई कॉस थीटा और ये हो जाएगा हमारा ई साइन थीटा। और फ्लक्सों की संख्या के परिभाषा के हिसाब से यदि चला जाए तो फ्लक्सों की संख्या की परिभाषा क्या कहता है कि जो भी कोई पृष्ठ पर लंबवत है, तो मान के चलते हैं ये हमारा पृष्ठ है, तो उस पृष्ठ पर ये इस हिसाब से क्या है, लंबवत है, तो इस पृष्ठ पर ये जो नॉर्मल है यह हमारा लंबवत है और यह थीटा के पास वाला है। और वैसे भी आप लोग को तो पता ही है कि थीटा के पास वाला साइड हमारा कॉस थीटा होता है और दूसरा हमारा साइन थीटा होता है। ये बहुत ही ज़्यादा एक डेप्थ कॉन्सेप्ट है जो कि आपको समझना पड़ेगा फिजिक्स के लिए कि जो ये हमारा पृष्ठ है, मतलब फिर से समझ लीजिए आप लोग कि जैसे ये विद्युत बल रेखा की दिशा है तो इसके बगल वाला जो कोण होता है वो कॉस थीटा होता है और दूसरा जो होता है वो ई साइन थीटा होता है। और कोई भी जो हमारा सदिश वियोजन करते हैं तो उसके अंदर दो कंपोनेंट बनते हैं, एक हो जाता है ई कॉस थीटा और एक हो जाता है ई साइन थीटा। तो ई साइन थीटा जो होगा वो हमारा इस पृष्ठ पर क्षैतिज है, यानी जैसे पृष्ठ है तो ये पृष्ठ पर इस हिसाब से क्षैतिज है, लेकिन ये जो नॉर्मल है ये इस पृष्ठ पर लंबवत है। और फ्लक्सों की संख्या का परिभाषा के अनुसार भी कहता है कि जो भी कोई सतह पर लंबवत है वही वैद्युत फ्लक्स है। तो फ्लक्सों की संख्या के परिभाषा के हिसाब से हमारा ई कॉस थीटा कंपोनेंट जो है वो फॉर्मूला में लग जाएगा। क्लियर? आशा करते हैं कि आप लोग को यह पूरा समझ में आ गया होगा विद्युत फ्लक्स की गणना। आप लोग को इस वीडियो में विद्युत फ्लक्स के बारे में बता दिए, विद्युत फ्लक्स के प्रकार के बारे में बता दिए। विद्युत फ्लक्स जो किसी भी आवेशित पिंड पर लंबवत बल रेखाओं की संख्या विद्युत फ्लक्स कहलाती है। विद्युत फ्लक्स के दो प्रकार होते हैं, एक हो जाता है धनात्मक फ्लक्स और एक हो जाता है ऋणात्मक फ्लक्स, जो कि आपको ध्यान में रखना है। धनात्मक फ्लक्स में क्या होता है कि कोई भी बल रेखाएं बाहर की ओर निकलती है, लेकिन ऋणात्मक फ्लक्स में क्या होता है, कोई भी बल रेखाएं अंदर की ओर प्रवेश करती है। और ये हो गया हमारा विद्युत फ्लक्स की गणना, जिसके अंदर हमारा फॉर्मूला है फाई ई बराबर E D S cos theta. E हमारा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, डी एस पृष्ठीय क्षेत्रफल, थीटा लंब और तीव्रता के बीच का कोण है। कॉस थीटा क्यों आया आपको ये भी बता दिए। अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये आपको सबसे ज़्यादा ट्वेल्थ के चैप्टर वन के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक में काम आएगा, वो है गाउस परिमेय। यदि हम लोग आगे चल करके गाउस परिमेय पढ़ेंगे तो गाउस परिमेय में ये विद्युत फ्लक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट करेगा। साथ ही साथ गाउस परिमेय को पढ़ने के लिए विद्युत फ्लक्स के साथ एक और चीज़ जानना है जिसको कहते हैं घन कोण। तो घन कोण जानने के लिए आप लोग अगले वीडियो में आप लोग को बता दिया जाएगा घन कोण। घन कोण के लिए एक सेपरेट वीडियो बना देंगे जिसमें आप लोग को अच्छे से घन कोण का कॉन्सेप्ट क्लियर करा दिया जाएगा और फिर हम लोग पढ़ेंगे गाउस का परिमेय। तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा, यदि कोई आप लोग को इस वीडियो में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो कैसा लगा लाइक करें, कमेंट करें, Share करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.